नमस्ते फ्रेंड्स, Creative Sadhna Sadhana साहित्य के आज के हमारे सेशन में मैं आपसे मुलाकात करवाने जा रही हूँ सरिता भारती जी से। जी हाँ फ्रेंड्स, कोरोना के 2020 के इस महामारी में लोग दुखी होके जीने के बजाय इस पैंडेमिक में लोगों ने बहुत ही स्पोर्टिंगली अपनी परिस्थितियों को, अपनी परेशानियों को पीछे छोड़ते हुए ज़िंदा दिली से जीने की कोशिश की है। जी हाँ फ्रेंड्स, इन कोरोना ने तो किसी को शायर बना दिया, तो किसी को विदूषक बना दिया, तो किसी को सिंगर बना दिया, तो किसी किसी को आर्टिस्ट बना दिया। तो आइए कुछ ऐसी ही कलाकारी लेकर आई हैं सरिता भारती जी अपनी कलम से कुछ इस तरह से। तो सुनते हैं सरिता जी को।
नमस्कार, फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल मेरे एहसास मेरी kavita में। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि अभी कोविड काल चल रहा है 2020 से, तो मैं 2021 में इसके चपेट में आई और 2022 जनवरी में भी। तो इस बीच जो मैंने महसूस किया उस एहसास को फिर kavita का रूप दिया है। तो चलिए सुनते हैं। मेरी इस kavita का शीर्षक है, मुझसे इश्क हो गया है कोरोना को। मुझसे इश्क हो गया है कोरोना को, इसलिए तो दोबारा चले आया आंख लड़ाने को। पहले तो आकर गला मेरा सहलाने लगा और वह बेशरम अंदर से खसखसाने लगा। नाक भी क्यों पीछे रहता रिएक्शन में, बार बार छींकने लगा पूरे एक्शन में। कोरोना का प्यार इतना पावरफुल था, कोरोना का प्यार इतना पावरफुल था कि दो रजाई लेना भी बेअसर था। मैंने भी कुछ यूं युक्ति लगाई, मैंने भी कुछ यूं युक्ति लगाई, डोलो और डॉक्सी जैसी दो बॉडीगार्ड ले आई। उन्होंने भी कोरोना को खूब अच्छे से धोया, उन्होंने भी कोरोना को खूब अच्छे से धोया और चार दिन में ही बाहर का रास्ता दिखाया। तो समझे जनाब, ऐसे आशिक तो अब अक्सर मिलते रहेंगे और मास्क और सैनिटाइजर के प्रयोग से ही हम संभलते रहेंगे। मास्क और सैनिटाइजर के प्रयोग से ही हम संभलते रहेंगे।